हाय एवरीवन, आज मैं आपको एक Cocktail Makeup Look दिखाऊंगी जिसमें हम कॉन्टोरिंग एंड कंसीलिंग से स्टार्ट करेंगे और फिर फुल कवरेज फाउंडेशन देके एक फुल ऑन transformation करेंगे। इस वीडियो में आपको मैं ज़्यादा ये एक्सप्लेन करूंगी कि हम इनके फेस के शेप को ज़्यादा ट्रांसफॉर्म कैसे कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली हम स्टार्ट करेंगे बाय हाइड्रेटिंग। इनकी स्किन में काफ़ी टेक्सचर था तो मैंने एक सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर जो कि पोर फिलिंग है और टेक्सचर को इवन करता है वो अप्लाई किया है। ऑरेंज करेक्टर से इनकी under eyes and around the lips को मैंने कवर किया और फिर मैंने एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग कॉन्टोरिंग की लेयर अप्लाई की इनके फोरहेड एरिया पे, चीक्स पे, जॉ लाइन एंड नोज़। इनकी नोज़ काफ़ी ब्रॉड थी, उसको मेरे को काफ़ी ट्रांसफॉर्म करने की इच्छा थी तो मैंने वही टेक्निक्स इस्तेमाल किए जो कि इनके फेस को ज़्यादा ट्रांसफॉर्म करेंगी और इनके नोज़ को एंड आइज़ को ज़्यादा एनहांस करेंगी। जैसा कि आप देख सकते हैं इनकी आइज़ एक दूसरे से काफ़ी पास है, तो उनको थोड़ा सा और गैप देने के लिए हम थोड़ी सी इल्यूजन बनाएंगे। तो कॉर्नर्स को डार्क रखते हुए फ्रंट में मैंने शिमर ऐड किया जो कि पूरे टॉप लिड तक, आईब्रो तक नहीं लेकिन क्रीज लाइन तक सिर्फ और सिर्फ मैंने शिमर ही ऐड किया। शैडो को आगे लाने से क्या होता कि उनकी जो आईज़ के बीच में गैप है जो नोज़ के बहुत ही पास है वो और ज़्यादा पास लगता। फिर ग्लिटर ऐड करके और एक ब्राउन आई शैडो से लॉन्ग विंग्ड आई लाइनर की लाइन बना के मैंने बाद में उसको लाइनर भी दिया। अभी फ़िलहाल मैंने उसको ब्राउन ही छोड़ा because I was not sure कि इसको ब्लैक करे, डार्क रखे या नहीं। फिर मैंने फेस को और कॉन्टोरिंग दी पाउडर कॉन्टोर से। आप देख सकते हैं कि ब्लशर एंड कॉन्टोर काफ़ी ज़्यादा फेस के स्ट्रक्चर को हेल्प कर रहा है लिफ्टिंग में। एंड ब्लशर ऐड करते ही इनके फेस में सिर्फ कलर ही नहीं आया बट चीक्स भी लिफ्ट हो गए हैं। आईब्रोज को हमेशा ब्रश करें एंड उनको इतनी ही फिलिंग दें जितना आईब्रो को नीड है। ज़्यादा फिलिंग देने से आईब्रोज बहुत ज़्यादा हैवी और बहुत बल्की लुक देती हैं। लिप्स को एनहांस करने के लिए सबसे पहले मैंने पाउडर कॉन्टोरिंग ऐड किया। इनके लिप्स काफ़ी स्लिम थे, सो लिप्स को ज़्यादा एनहांस करने के लिए, थोड़ा बड़ा दिखाने के लिए मैंने कॉन्टोरिंग की और एक डार्क लिप लाइनर भी अप्लाई किया। फिर एक डार्क मरूनिश रेड से आउटलाइनिंग दी और अंदर फिलिंग दी ऑफ अ ब्राइट रेड। इससे क्या हुआ कि सिर्फ इनके लिप्स में ओम्ब्रे लुक नहीं आया बट ऑल्सो इनके लिप्स ज़्यादा बड़े और पाउटी लगने लग गए। इनकी लैशेस को ईजिली ब्लेंड करने के लिए मुझे लगा कि विंग लाइनर को ब्लैक रखना ज़्यादा बेटर रहेगा और ऑल्सो इनकी आईज़ को लिफ्ट करने के लिए। एंड फाइनली हमारी लुक ऐसी लगी थी एंड मुझे ये लुक बहुत ही पसंद आई। I thought it was very transformational, बहुत ही इनके फीचर्स एनहांस हो गए थे एंड ओवरऑल इनकी लुक काफ़ी चेंज हो गई थी। I hope आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा। Don't forget to like and share the video and हमारे चैनल पे सब्सक्राइब भी करें। हम आपको काफ़ी सारी नई चीज़ें और टेक्निक्स बताएंगे कि आपका मेकअप क्लाइंट पे या अपने पे ज़्यादा निखर के आए। So I see you guys again very very soon एक नई लुक के साथ।